फिलिप्पियों के नाम पॉलूस प्रेदित की पत्री पहला अध्याय मसी इश्यू के दास पॉलूस और तीमुथियूस की ओर से सब पवित्र लोगों के नाम जो मसी इश्यू में होकर फिलिप्पी में रहते हैं, अध्यक्षों और सेवकों समेत हमारे पिता परमेश्वर और प्रभु इश्यू मसी की ओर से तुम्हें अनुग्रह और शांती मिल मैं जब जब तुम्हें समरण करता हूँ, तब तब अपने परमेश्वर का धन्यवात करता हूँ, और जब कभी तुम सब के लिए बिंती करता हूँ, तो सदा आनंद के साथ बिंती करता हूँ, इसलिए कि तुम पहले दिन से लेकर आज तक सुसमचार के फैलाने में मेरे स और मुझे इस बात का भरोसा है कि जिसने तुम में अच्छा काम आरंब किया है वही उसे यिश्य मसी के दिन तक पूरा करेगा। तुम सब की लालसा करता हूँ और मैं यह प्रार्थना करता हूँ कि तुम्हारा प्रेम, ग्यान और सब प्रकार के विवेक सहित और भी बढ़ता जाए। कि मुझ पर जो बीता है उससे सुसमचार ही की बढ़ती हुई है। यहां तक की कैसरी राज की सारी पल्टन और शेश सब लोगों में यह प्रगट हो गया है कि मैं मसी के लिए कैद हूँ और प्रभु में जो भाई हैं उन में से बवधा मेरे कैद होने के कारण हियाव बांध कर परमेश्वर का वचन निधळक सुनाने का और भी हियाव करते हैं कितने तो डाह और जगले के कारण मसी का प्रचार करते हैं और कितने भली मंसा से कई एक तो यह जान कर कि मैं सुसमचार के लिए उत्तर देने को ठहराया गया हूँ प्रेम से प्रचार करते हैं और कई एक तो सिधाई से नहीं पर विरोध से मसी की कथा सुनाते हैं यह स परकार से चाहे बहाने से चाहे सच्चाई से मसीह की कथा सुनाई जाती है और मैं इससे आनंदित हूँ और आनंदित रहूंगा भी। कि बढ़ाई मेरी देह के द्वारा सदा होती रही है वैसा ही अब भी हो चाहे मैं जीवित रहूं वा मर जाऊं क्योंकि मेरे लिए जीवित रहना मसी है और मर जाना लाब है पर यदी शरीर में जीवित रहना ही मेरे काम के लिए लाब जायक है तो मैं नहीं जानता कि किस को च परन्तु शरीर में रहना तुम्हारे कारण और भी आविश्यक है। परन्तु शरीर में रहना तुम्हारे कारण और भी आविश्यक है। कि ना केवल उस पर विश्वास करो पर उसके लिए दुख भी उठाओ। और तुम्हें वैसा ही परिश्रम करना है जैसा तुमने मुझे करते देखा है और अब भी सुनते हो कि मैं वैसा ही करता हूँ। करता है झाल झाल